नशे से बरबाद सिंदगी हर पल रुलाती है हर दिल, हर घर और हर आख में मायूसी चाचाती है इस दर्द भरी सिंदगी को बदलना होगा हमें जिंदगी को नशे से मुक्त करना होगा आओ करें कि ऐसी पहल जिस से हो जाए सुनेरा हमारा आनी वाला कल दोस्तों आईए आज हम चर्चा करेंगे प्रकृति की अनमोल धरवर आयूरवेद की उस दुरलब खोच के बारे में जिसके उप्योग से आप पा सकते हैं एक खुशाल नशा मुक्त जीवन नशा चाहे बीडी का हो तंबाकू का हो सिगरेट का हो शराब का हो या ड्रक्स का नशा जब लट बनकर जिन्दगी को खराब करता है तो किसी का बस नहीं चलता नशे की लट इतनी बुरी होती है जो इनसान से हर वा बुरा काम करवाती है जो समाज और स्वैम उसके परिवार को इतना आहत करती है कि सब कुछ बरबाद हो जाता है नशे की लट इनसान को आर्थिक तता मानसिक तोर से कमजोर तो करती ही है साथ ही में मनुश्य को शारिरिक तोर से खोकला बना देती है अलग लग प्रकार के नशे हमारे हार्ट, किड्नी, लंग्स, ब्रेन, गले और मुँ जैसे अंगों को खतरनाक रूप से नुक्सान पहुचाते है जिससे कैंसर, हार्ट डिजीजिस, ब्लड प्रेशर जैसी अनेकों खतरनाक बिमारियां हमें गेर लेती है हमारे देश में आज तंबाकू, बीडी, सिक्रेट और शराब पीने बालों की संख्या बढ़ती ही जा रही है जिसके कारण किड्नी, लंग्स, गले के कैंसर, ब्लड प्रेशर जैसी खतरनाक बिमारियों के मरीज, गाउं होया शेहर आपको हर जगा मिल जाएंगे हम सब जानते हैं कि तंबाकू के सेवन से कैंसर और रिदे की बिमारिया होती है और शराब के सेवन से इंसान के सोचने समझे की क्शमता खत्म हो जाती है जिससे किड्नी और लिवर जैसे महतवपून अंग निश्क्री हो जाते है नशे की लट इनसान को उसके अच्छे यार दोस्त रिष्टे नाते और अच्छे करम छुडवा देती है हम समझानते हैं कि इस दुनिया में लाकों करोड़ों लोगों को किसी नशे की तो लट है ही चाहे फिर वो बिड़ी, सिगरेट, गुटका, खैनी, तंबाकू का नशा हो या फिर शराब का नशा हो जिसके परिणाम अक्सर भैंकर और नुकसान दे ही होती है लेकिन फिर भी हम इन नशे को और नशाखोरों को नजर अन्दास कर देते हैं क्योंकि हमें लगता है कि हमें इस से क्या फर्क पड़ता है लेकिन फर्क पड़ता है हमें फर्क पड़ता है जब-जब कोई अपना नशे की आदत का शिकार होता है और जब-जब किसी अपने का घर बरबाद होता है तब हमें फर्क पड़ता है और हमें इस बात का तब एसास होता है मैं कमपनी में CEO हूँ और एक हैपी, हेल्दी, वेल्दी लाइफ जी रहा हूँ और इसका क्रिजट जाता है जो-जो क्वीन अडिक्शन और मेरे फ्रेंड पर उनको वरना नशा तो मुझे सड़क पर ले आया था रवी दिन रात ड्रिंक करता रहता था और जैनरली मॉर्निंग में मुझे कई बार किसी बाहर के बाहर गाड़ी में सोया मिलता था मैंने कई बार इसे मना किया क्योंकि मुझे बहुत बुरा लगता था कि इसकी हालत देखकर कि कैसे नशे में पढ़कर अपनी रेपूटेशन खराब कर रहा है यूनो कमपनी ने मुझे जॉप से निकाल दिया मेरी मंगेतर ने भी ब्रेक अप कर दिया विकोज आई यूज तो ड्रिंक और मेरे पेरेंट्स ने भी उसे भाष्चित करना बिलकुल बन करती ऐसे मेरून ने भी बहुत मदद की अचल यार डोंट मेंशे अगेन अगेन रभी पहले तो मैंने प्विक अडिक्शन लेने से मना कर दिया अरून ने दोस्ती कि कसम देकर मुझे रोज प्विक अडिक्शन पे लाया और इसका प्रिडिट जाता है जोजो क्विट अडिक्शन को थैंक यू जोजो बस नशे के कारण अब और जीवन पर बाद ना होने थे जोजो क्विट अडिक्शन अपना ये जिन्दगी खुशहाल बना ये अक्सर ये बाते हमें तब समझ में आती हैं जब समय मुठी से रेत की तरह निकल जाता है और हम जिन्दगी से हाथ दो गटते हैं नशा एक ऐसी बुरी आदत है जिससे छुटकारा पाना बहुत ही मुश्किल है लेकिन वो कहते हैं ना कि जहां चाह है मेरा बेटा बहुत होनहार था जब तक वो स्कूल में था लेकिन कॉलिज की नई संगत में पढ़कर वो शराब, सिग्रेट, चरस, आदी चीजों का नशा करने लगा मैंने उसे हर तरह समझा बुझा कर देखा पर उसे कोई फर्क नहीं पढ़ता था वो नशे का आदी हो चुका था मैं के लिए औरत क्या करती मैं खबरा गई क्योंकि मैंने उसके पिता को नशे के कारण ही खोया था लेकिन एक दिन मैंने टीवी पर जो जो कुट एडिक्शन का एड देखा और मैंने बिना बताए यह मंगा कर उसके खाने में मिला कर देना शुरू कर दिया धीरे धीरे उसने नशा करना कम कर दिया और अब तो वो नशे से बिलकुल ही दूर है वाकई जो जो कुट एडिक्शन से मेरे बेटे को नया जीवन मिला है जो जो स्काइशाप आप के लिए लाए है प्रकृती की अनमोल जड़ी बूटियों द्वारा निर्मित पून तहां आयुर्वेतिक जो जो कुट एडिक्शन जो आसानी से तमबाकू बीडी, सिगरेट, शराब और हर तरह के नशी की आदत से चुटकारा दिलाता है